नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है काउंटिंग फिगर का मैंने बेसिक पार्ट अपलोडेड कर दिए गए थे और उसमें गजब गजब का ट्रिक भी हमने बता दिए थे और आपको हम बताए थे कि एक से कम सेकंड में भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ और क्वेश्चन आप सभी के पास प्रदर्शित करने वाले हैं ताकि आप बेटर तरीके से समझ सकें और अपने एग्जामिनेशन में की तैयारी जो है अच्छे प्रदर्शन पर कर सकेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए इस क्वेश्चन को हम लोग चार क्वेश्चन यहाँ पर उठाए हैं, इन चारों क्वेश्चन को कैसे सॉर्ट आउट करेंगे इसके विषय में जानेंगे। तो अगर इस टाइप का क्वेश्चन दिया गया है और आपसे वर्गों की संख्या पूछा जाए कि टोटल कितना वर्ग है, तो इसको निकालने के लिए हमने ट्रिक बताए थे कि सबसे पहले एक और दो नंबरिंग कर ले। नंबरिंग करने के बाद सभी का स्क्वायर कर दे। तो सभी का अगर स्क्वायर करते हैं, वन का स्क्वायर दोस्तों कितना आएगा वन, और अगर हम टू का स्क्वायर करते हैं तो कितना आएगा चार, और दोनों को जोड़ देते हैं तो नंबर ऑफ स्क्वायर हो जाता है कितना पाँच। तो है ना दोस्तों कमाल का ट्रिक, डायरेक्टली आप कर सकते हैं। यहाँ पर वन का स्क्वायर वन, दो का स्क्वायर चार, चार और एक कितना हो गया पाँच। उसी प्रकार से यहाँ भी सेम थिंग्स कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर समझिए कि भीतर वाला कोई फिगर है ही नहीं, सिर्फ बड़ा बड़ा इस टाइप से फिगर है। तो बड़ा बड़ा अगर इस टाइप से फिगर है तो वन और टू यहाँ पर देंगे तो इन दोनों का स्क्वायर कर देंगे और स्क्वायर करके जोड़ेंगे तो कितना आएगा पाँच आ जाएगा। उसी प्रकार से सोचिए कि बाहर वाला फिगर नहीं है तो वन और टू अगर नंबरिंग करते हैं तो इनको स्क्वायर करते हैं तो इनका भी वैल्यू हमारा कितना आ जाएगा पाँच। इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर पाँच प्लस पाँच यानी कि टोटल कितने आ जाएंगे दस आ जाएंगे। यही आपका सही आंसर होगा, है ना दोस्तों। बहुत ही गजब का ट्रिक जो कि आपको कम से कम समय में आप बना सकते हैं। आइए यहाँ पर दो क्वेश्चन और है हमारे पास, जो इन दोनों क्वेश्चन को जो है भी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं ताकि आपको किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत जो है यहाँ पर सामना ना करना पड़े। तो चलिए यहाँ पर दोनों क्वेश्चन आप सभी के पास स्क्रीन पर आ चुके हैं दोस्तों, आप अच्छे से समझें। हमारा यही कर्तव्य होते हैं कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा सके हो सके अच्छी तरह से समझा सके। तो देखिए दोस्तों इस फिगर को देखने के बाद जो है यह लगता है कि अगर बाहर वाला फिगर अगर सब बंद कर दें तो यहाँ पर जो ऊपर में जो था पहला फिगर उसके जैसा दिखेगा। फिर इसको भी बंद कर देंगे, ये अगर भीतर वाला बाहर वाला बंद कर देंगे तो वह भी उसी के जैसा दिखेगा। यानी कि यहाँ पर वन का स्क्वायर और टू का स्क्वायर यानी कि बराबर कितना निकलेगा पाँच, पाँच आएगा। फिर उसी प्रकार से इस फिगर के लिए यह जो फिगर है इस फिगर के लिए one square then two square बराबर कितना निकलेगा पाँच। फिर बड़ा वाला फिगर के लिए बाहर वाला one square then two square बराबर निकल जाएगा कितना दोस्तों पाँच। इस प्रकार से टोटल वर्गों की जो संख्या है वो पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच, यानी टोटल कितने आ जाएंगे दोस्तों पंद्रह, यानी कि टोटल वर्गों की संख्या कितने हैं पंद्रह है यहाँ पर। उसी प्रकार से दोस्तों अगर यहाँ पर भी हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर देखते हैं कि ऐसे समझिए कि इस टाइप से करके फिगर खींचा हुआ, तो यहाँ पर एक नंबर एक देंगे, दो देंगे, तीन और चार, और सभी का क्या कर देंगे स्क्वायर कर देंगे। तो जैसे हम यहाँ पर स्क्वायर करते हैं तो एक का स्क्वायर हमारा कितना आ जाएगा एक, दो का स्क्वायर कितना आ जाएगा चार, और तीन का स्क्वायर कितना आ जाएगा नौ, और चार का स्क्वायर कितना आ जाएगा सोलह। अगर सभी को अगर आपस में जोड़ते हैं तो सोलह और चार बीस, बीस और दस कितने हो जाएंगे यहाँ पर तीस, यानी सिर्फ और सिर्फ यह जो बाहर वाला जो फिगर है उसके लिए हमारा निकल चुका तीस। अब भीतर वाला देखिए यहाँ पर वन का स्क्वायर और यहाँ पर टू का स्क्वायर बराबर कितने आ जाएंगे पाँच, यानी कि यहाँ पर जो है पाँच फिगर है, यहाँ भी पाँच फिगर है, यहाँ भी पाँच है और यहाँ भी पाँच, यानी पाँच चौके कितना हो जाएगा दोस्तों बीस हो जाएगा। यानी कि हम इस प्रकार से कह सकते हैं कि वर्गों की जो टोटल जो संख्या है यहाँ पर, वहाँ जो बाहर वाला था उसके लिए यहाँ पर से तीस निकला और प्लस पाँच इंटू चार यानी पाँच इंटू चार यानी पाँच चौके बीस और तीस कितना हो जाएगा पचास, यानी टोटल जो यहाँ पर नंबर ऑफ स्क्वायर है दोस्तों पचास है। इसमें स्क्वायरों की संख्या कितने निकल चुका पचास। तो इस प्रकार से आप जो है बहुत ही आसानी ट्रिक से आप कोई भी क्वेश्चन को बहुत ही मात दे सकते हैं और अच्छे से अच्छे कम से कम समय में आप आंसर को ज्ञात कर सकते हैं। तो दोस्तों है ना गजब का ट्रिक। अगर हमारा ट्रिक मेहनत पसंद लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करना कभी भी ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को हिट करें और जुड़ जाएं ताकि आने वाला हर प्रकार का वीडियो बहुत ही आनंदपूर्वक से देख पाएँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं कोई मज़ेदार और कोई नई वीडियो के साथ, तब तक रहिए खुश। Thanks for watching.